LibreOffice Calc के आज की VIDEO में हम आपको बताने वाले हैं Protect Spreadsheet Structure. इस विकल्प को आप Tools Menu के अंदर देख सकते हो। Tools Menu के अंदर प्रोटेक्ट शीट के बाद जो ये विकल्प दिया गया है। आपको हम बता दें कि अगर इस शीट को आप दूसरे यूजर से प्रोटेक्ट करना चाहते हो, आप चाहते हो कि कोई दूसरा यूजर इस फाइल के अंदर बदलाव न कर सके, जैसे इस फाइल के अंदर कोई दूसरा शीट इंसर्ट न कर सके, आपके सीट को डिलीट न कर सके, रीनेम न कर सके, कॉपी न कर सके, मूव न कर सके, ऐसे विकल्पों को यूज करने से रोकने के लिए आप इस विकल्प का प्रयोग यानी Protect Spreadsheet Structure विकल्प का यूज कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस विकल्प का यूज हम कैसे करेंगे LibreOffice Calc के अंदर। अगर हम चाहते हैं कि हमारे इस फाइल के अंदर कोई भी बदलाव ना हो, जैसे कोई नया सीट इंसर्ट ना कर सकें या जो सीट इंसर्ट किया गया उसको डिलीट ना कर सकें, हाइड ना कर सकें या कॉपी या मूव ना कर सकें, तो इसके लिए ऑप्शन ये दिया गया है। जैसे आप जानते हो सीट मेनू के अंदर ये विकल्प दिया गया है, जहां से आप देखें इस फाइल के अंदर अगर आपको नया सीट इंसर्ट करना हो तो इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप सीट को एंड में इंसर्ट कर सकते हो, इंसर्ट सीट फ्रॉम फाइल कर सकते हो, एक्सटर्नल डाटा को आप यहाँ लिंक कर सकते हो, सीट को डिलीट किया जा सकता है, रीनेम, हाइड और यहाँ देख सकते हो मूव और कॉपी का ऑप्शन दिया गया है, सीट टैब कलर दिया गया है। अगर आप चाहते हो कि ये सब विकल्प हमारे इस फाइल के अंदर काम न करे तो इसके लिए आपको जो है Tools Menu के अंदर दिए हुए विकल्प Protect Spreadsheet Structure पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने Protect Spreadsheet Structure विंडो आपके सामने खुल जाएगा, जहां पे आपसे देख सकते हो यहां पासवर्ड पूछा जा रहा है। यहां जो भी आपको पासवर्ड इनपुट करना है पासवर्ड को आप यहां इंटर कर दें और इंटर करने के बाद यहां ओके कर दें। ओके करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो सीट मेनू को आप दोबारा ओपन करेंगे। अब यहाँ आप देख सकते हो कि इस फाइल के अंदर हम कोई भी नया सीट इंसर्ट नहीं कर सकते हैं या आपके सिवाय इस फाइल के अंदर कोई दूसरा व्यक्ति नया सीट इंसर्ट नहीं कर सकता है। देख सकते हैं insert sheet at end, insert sheet from file, delete करना हो अगर कोई आपके सिवाय इस फाइल को या इस सीट को डिलीट करना चाहता है तो डिलीट नहीं कर पाएगा, रीनेम नहीं कर पाएगा, हाइड नहीं कर पाएगा। अगर पहले से कोई सीट हाइड किया गया है तो अनहाइड भी नहीं कर पाएगा। देखिए सो सीट भी आपका हाइड हो चुका है। इसके अलावा मूव और कॉपी सीट और sheet tab colour, right to left जैसे विकल्प जो है ये सब कुछ प्रोटेक्ट कर दिया गया है, यानी आपके इस फाइल के अंदर ये सब बदलाव नहीं हो पाएगा क्योंकि हमने Tools Menu के अंदर ये विकल्प यूज़ किया है, Protect Spreadsheet Structure का यूज़ किया है। अगर हम चाहते हैं कि फिर से हम इस फाइल के अंदर कोई भी नया सीट इंसर्ट करें, किसी सीट को डिलीट करें, रीनेम करें, कॉपी करें, तो आपको दोबारा यहाँ पे क्लिक करना होगा और वही पासवर्ड जो आपने प्रोटेक्शन में यूज़ किया था वही पासवर्ड को दोबारा आप यहाँ इनपुट करिएगा, ओके करिएगा। अभी देखें जो विकल्प आपका काम नहीं कर रहा था, अब देख सकते हैं कि यहाँ पे वो दोबारा सीट आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो, इंसर्ट सीट एट एंड कर सकते हो, इसके अलावा सीट को डिलीट कर सकते हो, रीनेम कर सकते हो, हाइड कर सकते हो, मूव कर सकते हो। ये सभी विकल्प आपका आप काम करने लगा है। तो ये होता है Tools Menu के अंदर स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करना, ताकि आपके सिवाय जाए आपकी इस फाइल के अंदर कोई दूसरा चेंजिंग ना कर सके, कोई दूसरा बदलाव ना कर सके।
तो उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ VIDEO को लाइक करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें।